सो गाइज ये वाली वो नदी और ये ऊपर का ये ब्रिज, तो अभी हम जाएंगे ऊपर ब्रिज पे और वहाँ पे ना काफ़ी बड़ी शिव जी की मूर्ति है। चलो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला स्पॉट काफ़ी फेमस है धुले में का और अभी अभी कुछ साल पहले बनाया गाइस, तो मैं भी नहीं गया हूँ, तो चलो फिर चलते हैं। सो गाइस ये वाला आगे वाला ब्रिज है, लगभग हम पहुँचने वाले वहाँ पे। तो मैं आपको एक दूर से और लुक दिखाता हूँ गाइस, फिर पास में जाएंगे। सो गाइस आप देख सकते हैं ये वाला आगे वाला ये ब्रिज है पूरा। चलो फिर गाइस चलते हैं मेरे पीछे वाले स्पॉट की तरफ और एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कैसा वाला वो स्पॉट। काफ़ी अच्छा लाइटिंग वगैरह है, काफ़ी बड़ी शिव जी की मूर्ति वहाँ पे। चलो गाइस फिर चलते हैं ऊपर ब्रिज के ऊपर, चलो फिर देखते हैं कैसा है क्या है। सो गाइस ऐसा है ये वाला पूरा ब्रिज और वहाँ पे आगे शिव जी की मूर्ति है। चलो फिर देखते हैं शिव जी की मूर्ति कैसी वगैरह है यहाँ पे। गाइस आप देख सकते हैं शिव जी की काफ़ी बड़ी मूर्ति है यहाँ पे ब्रिज पे। तो गाइस फाइनली हम यहाँ पे ब्रिज पे आ चुके हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे शिव जी की काफ़ी बड़ी मूर्ति है और यहाँ पे काफ़ी सारे लोग हैं और सब शाम के टाइम यहाँ पे लगभग आते वगैरह है। यहाँ पे नदी के ऊपर ये ब्रिज बना हुआ है और काफ़ी अच्छी मूर्ति वगैरह और लाइटिंग वगैरह से अच्छा लगता है। यहाँ पे बैठने के लिए भी काफ़ी सारे लोग आते हैं यहाँ पे शाम के टाइम। और गाइस यहाँ से ऐसी नाइट को सिटी वगैरह दिखती है। ज़्यादा बड़ा ब्रिज है ये वाला। और गाइस ये वाली है नदी, ये पांजरा नदी पे ये वाला पुल बना हुआ है। सो गाइस आगे भी ऐसा ही है और काफ़ी अच्छा लगता है रात के टाइम यहाँ पे। नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और में
भाई को सपोर्ट कीजिए।
Thank you भाई। <laughs> पहला धुले में का एक स्पॉट हो गया ख़त्म, अभी हम जा रहे हैं घर पे। सो, ऐसा था एक पांजरा नदी पे एक पुल था, यहाँ पे भगवान शिव की एक मूर्ति वगैरह थी।
I hope so guys आप सभी को ये ब्लॉग पसंद आया होगा आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। और मिलते हैं गाइस जल्दी एक इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। जो हमारी अभी धुले सीरीज चल रही है उसमें आपको ज़रा धुले के जो अच्छे अच्छे स्पॉट है वो दिखाऊंगा गाइस मैं। सो गाइस चलो फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए thank you and good night.